Hello everyone, welcome to my channel PCB Baba. और आज हम पढ़ने वाले हैं the yadavas of Devagiri. हम लोग देवगिरी के यादवास के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिनका शासनकाल रहा ट्वेल्थ सेंचुरी से लेकर फोर्टीन सेंचुरी एडी के बीच में। जो यादवास थे देवगिरी के, यह लोग ट्वेल्थ सेंचुरी के पहले भी थे, लेकिन यह लोग सामंत के तौर पे थे। किसके अंडर में? राष्ट्रकूटास और लेटर वेस्टर्न चालुक्यास ऑफ कल्याणी के अंडर में। यह लोग सामंत के तौर पे भूमिका निभाते रहे एट्थ सेंचुरी से लेकर स्टार्टिंग में, ट्वेल्थ सेंचुरी के स्टार्टिंग तक। एट्थ सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी के स्टार्टिंग तक इन्होंने सामंत के रूप में भूमिका अपनी अदा की और उसके बाद इन्होंने अपने आप को एक इंडिपेंडेंट रूलर बनाया और उसके बाद इनका वंश एक रूलर के रूप में आगे चला। तो हम लोग उन्हीं के बारे में आज पढ़ने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट लिखा है, the Yadavas of Devagiri claim their descendant from the epic hero of Lord Krishna. जो देवगिरी के यादव हैं, यह दावा करते थे कि यह जो हैं, यह पौराणिक कथाओं के जो महानायक लॉर्ड कृष्णा रहे हैं, उनके ये वंशज थे। और इसके अलावा लिखा है they are known as Sevunas. और ये देवगिरी के जो यादव थे उनको सेवुनास भी कहा जाता था। सेवुनास किस लिए कहा जाता था? क्योंकि यह जो है नासिक से लेकर देवगिरी तक के बीच के सारे जगहों पर राज करते थे एज अ सामंत के तौर पर, जिसके कारण इनको सेवुनास कहा जाता था। और मैं ऐसा भी कह सकता हूँ, नासिक से लेकर देवगर, देवगिरी के बीच की जगह को सेवुना कहा जाता था और सेवुना के ऊपर राज करने वाले को सेवुनास कहा जाता था। इसके कारण इनका नाम सेवुनास पड़ा। और यह जो थे, ये सामंत किसके किसके थे? ये राष्ट्रकूटास और लेटर वेस्टर्न चालुक्यास ऑफ कल्याणी के थे। और over the next decade he ruled the nominal vassals of the Chalukyas of Kalyani, raiding the Gujarat Chalukya and Parmaras. यहाँ पे लिखा है कि इन्होंने अपने समय में जब ये लेटर वेस्टर्न चालुक्यास ऑफ कल्याणी के सामंत थे, तो उनकी ओर से यह जो चालुक्यास ऑफ कल्याणी जिसके ऊपर रेड करते थे या फिर हमला करते थे, तो यह भी उनके साथ में लड़ाइयों में शामिल होते थे और उन्हें हराने की कोशिश करते थे, जिसमें चालू, जिसमें आते हैं परमारास, गुजरा, गुर्जरास। ओके, आगे चलते हैं भिल्लमा फाइव के बारे में। भिल्लमा फाइव ने, भिल्लमा फाइव का जो शासनकाल रहा है 1175 से लेकर 1190 तक का शासनकाल रहा है। लेकिन इनको समझने से पहले हम आपको बता दें, यहाँ पर जो आपको नाम दिखाई दे रहा है इतने सारे लोग का, यहाँ पर जो आपको नाम दिखाई दे रहा है ये बहुत सारे लोग का, ये जो है एट्थ सेंचुरी से लेकर स्टार्टिंग के ट्वेल्थ सेंचुरी तक के बीच के ये फ्यूडल लॉर्ड रहे हैं, जिन्होंने राष्ट्रकूटास आठ एट सेंचुरी से लेकर एट सेंचुरी से लेकर टेंथ सेंचुरी तक, एट सेंचुरी से लेकर टेंथ सेंचुरी के बीच में जो भी आते हैं, यह जो हैं इन्होंने राष्ट्रकूटास के नीचे सामंत का काम किया। और उसके बाद जो आते हैं टेंथ सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में, इन्होंने लेटर वेस्टर्न चालुक्यास के अंडर में एज अ सामंत काम किया। लेकिन इसमें जो सबसे नाम लास्ट में है, जिसका नाम है भिल्लमा फाइव, इन्हीं के बारे में हम लोग अब पढ़ने वाले हैं। भिल्लमा फाइव जो है, यह अपने समय में सामंत के रूप में काबिज तो हुए, लेकिन बाद में ये शासक भी बने। ग्यारह सौ पचहत्तर से लेकर ग्यारह सौ सतासी एडी के बीच में यह सामंत थे और ग्यारह सौ सतासी से लेकर ग्यारह सौ नब्बे के बीच में यह रूलर भी बने, शासक भी बने। ये जो पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट लिखा है ये वही कहता है। उसके बाद लिखा है the Yadava ruler, the Yadava ruler take advantage of the decline of the power of later western Chalukyas of Kalyani, defeated Someshwara four. देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, जो यादव रूलर थे इन लोगों ने जैसे ही लेटर वेस्टर्न ऑफ चालुक्यास के लास्ट जो राजा बने, राजा थे सोमेश्वरा फोर, ये, ये जो थे यह शासन करने में अनेबल थे और इनके समय में जो इनका कमांड था पूरे साम्राज्य पे, जहाँ तक लेटर वेस्टर्न चालुक्यास का साम्राज्य फैला था, वो कमज़ोर होने लगा था। और इसी मौके को भांप कर या फिर इसको भांप कर जो इनके सामंत थे, जिनमें से एक थे भिल्लमा फाइव जो यादव रूलर के सामंत थे, उन्होंने क्या किया, सोमेश्वरा फोर से युद्ध छेड़ दिया और जिसके कारण उन्होंने सोमेश्वरा फोर को हराकर वे पूरे साम्राज्य के राजा बन गए। लेकिन इसके बाद एक और रूलर रहती है जिनकी नज़र रहती है इनके साम्राज्य के ऊपर, लेटर वेस्टर्न के ऊपर, जिसको हथिया लेते हैं यादवास रूल के रूलर, यादवास रूलर भिल्लमा फाइव, उनकी नज़र रहती है होयसल रूलर की, जिसका नाम होता है वीर बल्लाला सेकेंड। ये भी क्या करते हैं, युद्ध छेड़ देते हैं भिल्लमा फाइव से, और भिल्लमा फाइव से ये युद्ध छेड़ देते हैं, जिसमें क्या होता है, भिल्लमा फाइव कई इनको परास्त कर देते हैं। और इसके बाद एक और भी लड़ाई होती है बैटल ऑफ लकुंडी, जो गडक डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में होती है, जिसमें भिल्लमा फाइव अंत में युद्ध हार जाते हैं और अपने प्राण और उन्हें मार दिया जाता है, किल कर दिया जाता है। आगे चलते हैं, भिल्लमा फाइव के बाद जो रूलर आते हैं उनका नाम होता है जैत्रपाला या फिर इनका नाम होता है जैतुगी। जैतुगी जो है यह बेटे होते हैं भिल्लमा फाइव के और यह अपने समय में कुलचारी, कालचुरिस, गुर्जरास और काकतीयास को हराते हैं। कालचुरिस का जो साम्राज्य रहा है वो गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में रहा है, जिसको इन्होंने जीत लिया। और साथ ही साथ गुर्जरास के मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में कुछ रीजन थे जिनको इन्होंने अपने साम्राज्य मिला लिया। और काकतीयास जो मोस्टली आंध्र रीजन के थे, तेलंगाना से, वहाँ के कुछ क्षेत्रों को इन्होंने जीत लिया जैत्रपाला और जैतुगी ने। इसके बाद इनके बाद एक आते हैं बहुत ही महान राजा yadav dynasty के, जिनका नाम होता है सिम्हना या फिर सिंहना। यह अपने समय में महादेवा को हराते हैं जो काकतीय, काकतीय रूलर के, काकतीय रूलर होते हैं। इसके अलावा यह जो है सिलहरा डायनेस्टी को, उसको सिलहरा डायनेस्टीज को हराते हैं, जिनके ऊपर ये कई बार तो चढ़ाई करते हैं, लेकिन अंत में कई बार चढ़ाई करने के बाद सिलहरा डायनेस्टी को, डायनेस्टी को हरा, हराते हैं और कोल्हापुर पर कैप्चर कर लेते हैं। और इसके अलावा यह वीर बल्लाला सेकंड को भी हराते हैं जो होयसल रूलर होते हैं, और और अपने, अपने साम्राज्य को, जो यादव का साम्राज्य होता है, उसको रिवर कृष्णा के पार पहुंचा देते हैं। रिवर कृष्णा कहाँ से निकला है, कहाँ से ओरिजिन, उद्गम हुआ है इसका, महाबल, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से। और वहाँ से होते हुए ये कहाँ जाता है, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में जाते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाता है। तो यह जो रास्ता बना है, इस रास्ते के पार और आगे तक यह जो है यादव के साम्राज्य को फैला देते हैं। इनके समय में संगीत रत्नकारा नाम की एक बुक लिखी गई थी, जिनको लिखने वाले थे सर सारंग वेद, जो एक बहुत ही बड़े म्यूजिशियन थे। और इसके अलावा आर्ट और आर्किटेक्चर में अनंत वेदा और चंग देवा, यह अनंत देवा और चंग देवा नाम के दो एस्ट्रोनॉमर भी इनके दरबार में रहते थे। इनमें से जो चंग देवा थे यह भास्कराचार्य के पोते थे। भास्कराचार्य जो हैं यह जो हैं इन्होंने अपने अपने समय में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था सिद्धांत शिरोमणि, और यह बहुत ही बड़े एस्ट्रोनॉमर थे। इन्होंने ही बताया था पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर गोल गोल घूमती है और पृथ्वी जो है अपने अक्ष पे भी घूमती है। और इन्हीं के जो पोते होते हैं चंगदेवा, ये किसके दरबार में होते हैं? ये सिंघना के दरबार में होते हैं। और इसके अलावा इनके दरबार में आ, ये तो वापस ऊपर का ही पॉइंट रिपीट हो गया है। इसके अलावा चंगदेवा जो हैं इन्होंने पटना में एस्ट्रोनॉमी का एक कॉलेज खोला था अपने भास अपने दादाजी भास्कराचार्य की याद में। तो इन्होंने लड़ाइयों के साथ साथ आर्ट एंड आर्किटेक्चर में भी बहुत सारे महत्वपूर्ण काम किए, जिसके कारण सिंघना को अपने समय का या फिर यादव रूलर का सबसे प्रतिष्ठित रूलर माना जाता है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं कृष्णा के ऊपर, जो सिंघना के बाद आते हैं। सिंघना के बाद उनके पोते गद्दी पर बढ़ते हैं जिनका नाम होता है कृष्णावन, और इनका शासनकाल 1247 से लेकर 1260 एडी तक रहता है। ये अपने समय में छोटी मोटी लड़ाइयाँ लड़ते हैं लेकिन सक्सेस नहीं हो पाते। इसके बाद आते हैं महादेवा, जिनका शासनकाल रहा है 1260 से लेकर 127 एडी तक। यह जो है यह कृष्णा के छोटे भाई होते हैं, यह भी पोते होते हैं सिंघना के, और यह अपने समय में कैप्चर करते हैं नॉर्थ कोंकण को, उत्तरी कोंकण को, और इसके अलावा यह सिल्लरा डायनेस्टी को हमेशा के लिए अंत कर देते हैं। और यह अपने समय में काकतीयास और होयसल्स को भी हराते हैं। अब इसके बाद आते हैं रामचंद्र देवा के रामचंद्र देवा के शासनकाल में, जिनका शासनकाल रहा है one two seven one AD से लेकर one three zero nine AD तक। यह जो है यह लास्ट ग्रेट रूलर होते हैं yadava dynasty के। इनके समय में अलाउद्दीन खिलजी युद्ध करता है इनसे और इन्हें हरा देता है और इनको अपना बंदी बनाकर दिल्ली सल्तनत में लेके जाता है। और इसके बाद जो है लास्ट आते हैं रूलर, यह आते हैं रामचंद्र देवा के बेटे जिनका नाम होता है शंकर देवा। इनसे युद्ध होता है दिल्ली सल्तनत दिल्ली सल्तनत के जो होते हैं अलाउद्दीन खिलजी के जनरल जिनका नाम होता है मलिक कफूर। इनसे इनकी लड़ाई होती है और 1312 एडी में जो मलिक कफूर है इनको हरा देता है और इनको मार देता है। और इसके बाद जो है इनका एक साला होता है शंकर देवा का जिसका नाम होता है हरपाला। वह जो है अब खिलजियों के खिलाफ खिलजीस के खिलाफ युद्ध करता है। लेकिन युद्ध में क्या होता है, अलाउद्दीन खिलजी का जो बेटा होता है वह हरपाला को मार देता है, जिसके बाद yadav dynasty ख़त्म हो जाती है। तो यह पूरी yadav dynasty जो देवागिरी की थी उसके बारे में history है रही उनकी। अब इसके आगे हम लोग चलते हैं उनके कंट्रीब्यूशन में। कंट्रीब्यूशन में यह बताया गया है कि इन्होंने देवगिरी फोर्ट बनाया, जो बहुत ही भारत के सबसे स्ट्रॉन्ग फोर्ट में से एक है। और दिल्ली सल्तनत ने दिल्ली सुल्तान के अलाउद्दीन खिलजी के जनरल्स ने जब यहाँ पे लोगों को हराया तो यहाँ किले में बहुत तोड़फोड़ की और तोड़फोड़ करने के बाद यहाँ पे जुम्मा मस्जिद और चाँद मीनार बना दिया, जिसके फ़ोटो हम लोग आगे देखेंगे। और Yadav also patronise the study of science and astronomy. अपने समय में इन्होंने साइंस और खगोल शास्त्र जो सूर्य नक्षत्र के बारे में पढ़ाई करते हैं उसके उसके बारे में इन्होंने बहुत सारे आ, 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 बहुत सारे खोज किए, बहुत सारे कार्य किए। देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, ये रहा पूरा देवगिरी का फोर्ट। ये देवगिरी का जो फोर्ट है इसमें देखिए यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहा है, ये जुम्मा मस्जिद यहाँ पे बना दिया गया और ये है चाँद मीनार, सॉरी ये है चाँद मीनार। ये चाँद मीनार जो आपको दिखाई दे रहा है ये चाँद मीनार बना दिया गया और जुम्मा मस्जिद बनाया गया है। देवगिरी फोर्ट जो इंडिया के स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्ट में से एक माना जाता है। आगे देखते हैं, ये पूरा देवगिरी का आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा किला दिखाई दे रहा है जो अपर साइड से आपको दिखाया गया है। यहाँ पे देखिए ये रहा जुमा मस्जिद और ये रहा चाँद मीनार और ये आपको पूरा दिखाई दे रहा है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे क्या लिखा है, end of the Deccan kingdom. देखिए क्या होता है, डेक्कन में जिन लोग भी राज्य करते हैं जैसे चालुक्यास, राष्ट्रकूटास, होयसल, काकतीयास, यादवास, यह सब जो हैं एक दूसरे से ही हमेशा लड़ते हुए पाए गए, जिसके कारण क्या होता है इन्होंने अपने अपने आप को हमेशा कमज़ोर किया, अपने सेनाओं को कमज़ोर किया, जिसके फलस्वरूप क्या होता है जब दिल्ली सुल्तान दिल्ली सल्तनत पे अलाउद्दीन खिलजी काबिज होता है तो क्या करता है, यह इसी का फ़ायदा उठाकर इन लोग को लूटता है और अंत में इन लोग को एक एक करके मार देता है। जिसमें अगर ये लोग के बीच में एकता यूनिटी होती तो भी ये लोग हारते नहीं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। तो ये रहा इनके बारे में कहानी। और एक इंपॉर्टेंट बात, रोचक तथ्य जो लिखा है एलिफेंटा केव के बारे में। एलिफेंटा केव जो है इसको खोदना शुरू किया था चालुक्याज ने, लेकिन कंप्लीट कौन किया, राष्ट्रकूटास किंग ने। जब पुर्तगीज आए थे उन्होंने यहाँ पे देखा था एक बहुत ही बड़ा एलिफेंट का स्कल्पचर, जिसके कारण इनका नाम दे दिया एलिफेंटा केव्स। ये कहाँ पर आता है, ये मुंबई में जो सात आइसलैंड आइलैंड है उसमें से एक आइलैंड में यहाँ पे यह एलिफेंटा केव है और एलिफेंटा केव है। और यह इस एलिफेंटा केव में लॉर्ड शिवा की एक बहुत ही बड़ी मंदिर है, जिसमें और इसमें बहुत सारे देवी और देवताओं के भी आपको फ़ोटो दिखाई देंगे। और यहाँ पर आपको मैं उसका फ़ोटो दिखाई देता हूँ एलिफेंटा केव का, जो बहुत ही खूबसूरत है। देखिए ये एलिफेंटा केव का फ़ोटो है जो बहुत ही वैभवशाली दिखता है, मैग्निफिसेंट दिखाई देता है एलिफेंटा केव। आप लोग यहाँ पे जरूर जाइए, मुंबई में जो रहता है। तो चलिए इसी के साथ yadav dynasty का लेक्चर समाप्त होता है। आगे हम मिलेंगे और भी नए डायनेस्टी के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।